नवस्कार दोस्तों D5 चैनल हिंदी देख रहे हैं सभी दर्शकों का मैं ध्रमेंदर संदू स्वाक्त करता हूँ भारत में कई प्राचीन वा परसेद मंदिर हैं जो भारतिय संस्कृति का अभिन अंग हैं सदियों पुराने हैं मंदिर आज भी तिहास की गौर्व गाथा का गान करते दिखाई देते हैं ज्यादातर भारतिय मंदिरों में किसी ना किसी देवी या देवता की पूझा की जाती है लेकिन आज हम आपको एक ऐसे मंदिर के बारे में बताएंगे जहां पर एक महिला की पूझा की जाती है लेकिन इससे भी ज्यादा हरानी की बात यह है कि वह बहादुर महिला मुस्लिम धर्म से समंध रखती थी डोला मता मंदिर के नाम से परसे दिया मंदिर गुजरात के एहमदाबास से 40 किलो मेटर की दूरी पर पढ़ते जूलासन नामक गाउं में इस दित है कहा जाता है कि आज से 2.200 साल पहले इस गाउं पर कुछ लोगों ने हमला कर दिया जिसमें डोला नामक मुस्लिम महिला ने इन हमलावरों का डट कर सामना किया और शहीद हो गई कहा जाता है कि इस महिला का मृत शरीर देखते ही देखते फूल में बदल गया डोला की वीरता के सम्मान में गामवासियों ने उस्थान पर जहां डोला ने अपनी अंतिम सांसली थी इस मंदिर का निर्मान करवाया और डोला को देवी का रूप मानते हुए पूजा अर्चना शुरू की गामवालों का मानना है कि आज भी डोला माता उनकी रक्षा करती है इस मंदिर में मूर्ती की बजाए एक यंतर की पूजा होती है इस मंदिर में गुजराती नहीं बलकि पूरे देश से लोग आते हैं और मनते मांगते हैं लोगों का मानना है कि डोला माता के मंदिर में हर मनो कामना पूरी होती है जुलासन परसिद अंतरिक्ष सुनीता विलियम्स का पैतरिक गाम है जब सुनीता विल्यम्स अंत्रिक्ष यात्रा पर गई थी तो उनकी रक्षा के लिए इस मंदिर में अखंड जोती जलाई गई थी इस गाउं के लोगों ने डोला माता से प्रार्थना की थी कि सुनीता विल्यम्स सुरक्षित वापिस आ जाए खास बात ये है कि ये अखंड जोती चार महीने तक जलती रही सुनीता विल्यम्स इस मंदिर में खुद आकर पुजा कर चुकी है विदेश जाने के चाहवान यहां करते हैं पुजा डोला माता मंदिर को डालर माता मंदिर के नाम से भी जाना जाता है इसका कारण है कि इस गाउं के ज्यादा तर लोग विदेश में बसे हुए हैं इस गाउं की अबादी साथ आठ हजार के करीब है लेकिन हैरानी की बात यह है कि इस गाउं के दो हजार के करीब लोग विदेश में रहते हैं जो लोग विदेश जाना चाहते हैं वह इस मंदि मंदिर में नवरात्रों में बहुत बड़ा मिला लगता है सु दोस्तो यह थी गुजरात में स्थित डोला माता मंदिर से जुड़ी जानकारी ऐसी ही जानकारी लेकर फिर आपके रूबरू होंगे आप जुड़ी रहिए डी 5 चैनल हिंदी के साथ